हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश से आपके काउंसलिंग के संबंध में एक आदेश जारी किया गया है, जिसमें सभी सवालों के जवाब दिए गए हैं। यानी कि अभी आपके मन में ये कन्फ्यूजन चल रहा था कि हमारे पास ये डिग्री है वो मान्य होगी कि नहीं होगी, अतिथि शिक्षक रहते हुए यदि कोई डिग्री की है तो वो मान्य होगी कि नहीं होगी, जो एलाइड सब्जेक्ट वाले हैं वो मान्य होंगे कि नहीं होंगे। ऐसे सारे डाउट्स आज आपके क्लियर हो जाएंगे और ये क्लियर होंगे government के आदेश अनुसार, यानी कि लोक शिक्षण संचालय जो आदेश जारी हुआ है उसका हम विश्लेषण करने जा रहे हैं दोस्तों। तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है, हर एक पॉइंट को आपको अच्छे से समझना होगा। ये जो आदेश है दोस्तों, भोपाल 8 अप्रैल 2021 को निकला है और यहाँ पर आप यदि देखेंगे विषय के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक यानी वर्ग 1 एवं माध्यमिक शिक्षक यानी वर्ग 2 पद पर भर्ती हेतु चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन के संबंध में, तो ये बहुत ही विशेष आदेश है दोस्तों, इसका एक एक पॉइंट आपको समझना है। यहाँ पर यदि आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है उच्च माध्यमिक शिक्षक एवं माध्यमिक शिक्षक पद के प्रवर्धित चयन सूची एवं प्रवर्धित प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन के संबंध में कई बिंदुओं से संबंधित कई आवेदन तथा न्यायालयीन प्रकरण के प्राप्त हो रहे हैं, जिनका निराकरण हेतु विभागीय प्रचलित नियम निर्देशों के अंतर्गत जिन बिंदुओं पर दस्तावेज सत्यापन के दौरान प्रकरण को टू बी रिजेक्ट एवं टू बी होल्ड की श्रेणी में रखे गए हैं, उन बिंदुओं के संबंध में समग्र विचार उपरांत निम्न अनुसार निर्णय लिया गया है। तो होल्ड वालों के जो भी रखे गए हैं वो अब रिजेक्ट में जाएंगे कि सिलेक्ट होंगे, उनके संबंध में यह निर्णय ले लिया गया है। अब यहाँ पर आपको हर एक पॉइंट ध्यान से समझना है दोस्तों कि किसी न किसी पॉइंट में आप भी यहाँ पर आ सकते हैं। पहला पॉइंट जो कि डुअल डिग्री से संबंधित है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखें कि क्या यहाँ पर लिखा गया है और कैसे आपका ये है इसका निराकरण करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर आप देखें, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा, और ये केस नंबर लिखा हुआ है जो कि डुअल डिग्री से संबंधित है। मैं प्रस्तुत प्रतिवर्तन में एक साथ ही एक सत्र में दो डिग्री अर्जित करने के संबंध में यूजीसी की 546वीं मीटिंग दिनांक 14/5/2020 को हुई थी, जिसमें एक साथ एक ही सत्र में दो डिग्री अर्जित करने को मान्य करने की अनुशंसा की गई थी। मैं आपके पास लाया था कि यूजीसी जो है इन्हें मान्य कर रही है, लेकिन जो नियम है अभी तक बना नहीं है। इस पर काफ़ी वीडियो लाया यदि आपको याद हो। परंतु भारत सरकार द्वारा अनुमोदन नहीं होने से यूजीसी द्वारा जारी अधिसूचना दिनांक 15/1/2016, क्योंकि ये नियम 15/1/2016 को ही पारित किया गया था कि आप डबल डिग्री नहीं कर सकते, के अनुसार एक साथ ही एक ही सत्र में दो डिग्री प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन में प्रस्तुत अभिलेख अमान्य योग्य नहीं होगा, यानी कि मान्य योग्य नहीं होगा। मैंने आपसे कहा था 2011 के जो एग्जाम हुए थे, 2013 में भर्ती हुई थी, उसमें डुअल डिग्री मान्य थी, लेकिन 2015-16 में एक नियम बनाया गया यूजीसी की तरफ से कि जो है डबल डिग्री आप नहीं कर सकते। उसके तहत दोस्तों ये जो है डीपीआई ने आपको रिजेक्ट किया था, आप गए थे कोर्ट में, कोर्ट में भी यूजीसी ने सेम बात कही थी कि मंत्रालय से हमें यदि अनुमोदन हो जाती है भारत सरकार की तरफ से तो हम ये जो नियम है वो बना देंगे जिससे आपको लाभ मिल सकता है। चूंकि अभी तक वो अनुमोदन नहीं हुआ है दोस्तों और ये नियम नहीं बन पाया है, तो जो अभी का नियम है उसके अनुसार प्रस्तुत अभिलेखों को मान्य योग्य नहीं होगा। तो जो अभी डुअल डिग्री है उसे मान्य नहीं किया जा रहा है। आपका कोर्ट में केस है और कोर्ट जैसे ही आगे दिशा निर्देश करेगा उस हिसाब से आपको लाभ मिल जाएगा, लेकिन वर्तमान की स्थिति में डुअल डिग्री जो है इस नियम के तहत मान्य नहीं है। 2013 की बात अलग थी, लेकिन 2015-16 में जो नियम अपडेट किया गया उसके अनुसार आप स्वयं देख रहे हैं। इसके बाद दूसरे नंबर का पॉइंट देखें, तृतीय श्रेणी में स्नातकोत्तर की डिग्री होने से, मैंने आपको कहा था कि इसमें सेकंड डिवीजन मांगी गई है। फॉर्म फिल हुआ था उस टाइम पर भी मैं काफ़ी वीडियो लाया था कि इसमें सेकंड डिवीजन मांगी जा रही है। परसेंटेज आपकी कुछ भी हो, परसेंटेज मैटर नहीं रखती है, आपके मार्कशीट में सेकंड डिवीजन लिखा होना चाहिए। अब यहाँ पर देखें आप इस नियम में क्या कहा गया है। मध्य प्रदेश राज्य स्कूल शिक्षा सेवा शैक्षणिक संवर्ग सेवा शर्तें एवं भर्ती नियम 2018 की अनुसूची 3 में उच्च माध्यमिक शिक्षक पद की शैक्षणिक आहार संबंधी विषयों में द्वितीय श्रेणी में स्नातकोत्तर उपाधि के साथ बीएड या उसके समकक्ष योग्यता निहित है। अतः स्नातकोत्तर उपाधि में द्वितीय श्रेणी के अभ्यर्थी उच्च माध्यमिक शिक्षक पद हेतु पात्रधारी होगा। तृतीय श्रेणी के अभ्यर्थी को स्नातकोत्तर उपाधि मान्य नहीं है। अंक सूची पर द्वितीय श्रेणी लिखा हो वह मान्य है। आपकी अंक सूची पर द्वितीय श्रेणी लिखा होना चाहिए, परसेंटेज से यहाँ पर कोई भी मतलब नहीं है। यदि द्वितीय श्रेणी लिखा है आप पात्र हैं, यदि थर्ड डिवीजन लिखा है आप अपात्र माने जाएंगे। अब यहाँ पर आप तीसरा पॉइंट देखें, स्नातकोत्तर डिग्री सह विषयों में अर्जित करने से एलाइड सब्जेक्ट वाले, तो यहाँ पर आप ध्यान दें दोस्तों, मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के परिपत्र दिनांक अट्ठाईस आठ दो हज़ार अठारह, अट्ठाईस आठ दो हज़ार अठारह पे मैं काफ़ी वीडियो लाया था और आपके फॉर्म फिल हो रहे थे, उस समय भी मैंने ये बात आपको बहुत सारे वीडियो में बताई थी, आज भी वो वीडियो डले हुए हैं कि कंडिका एक में स्नातकोत्तर डिग्री हेतु विषयों को स्पष्ट किया गया है। उन विषयों के अनुसार ही उच्च माध्यमिक शिक्षक पद हेतु स्नातकोत्तर की डिग्री मान्य की जाएगी। पीएबी द्वारा जारी रूल बुक में भी शासन के परिपत्र अनुसार स्नातकोत्तर विषय में मान्य करने का लेख है। तो बिल्कुल लेख था, मैं आपको अट्ठाईस आठ दो हज़ार अठारह का वो आदेश भी बता देता हूँ।
ये वो आदेश है 28 आठ 2018 का, जैसे कि आप देख रहे होंगे। यहाँ पर आप देखें प्राथमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक तथा उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन प्रक्रिया। अब इसमें क्या दिया गया है विषयों के अंतर्गत देखें, एक में दिया गया है एक दशमलव एक में, जो कि हवाला आपके सामने अभी दिया गया है। यहाँ देखें, हाई स्कूल उच्च माध्यमिक विद्यालय में अध्यापन कार्य हेतु नियोजन किए जाने वाले उच्च माध्यमिक शिक्षक की पात्रता परीक्षा विषयवार होगी। पात्रता परीक्षा हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, गणित, जीव विज्ञान। जीव विज्ञान के अंतर्गत क्या क्या मांगा गया है? वनस्पति विज्ञान अथवा प्राणी विज्ञान। इसके बाद भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, इतिहास, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, भूगोल, समाजशास्त्र, कृषि, वाणिज्य एवं गृह विज्ञान विषय में आयोजित होगी। आवेदक को संबंधित विषय में स्नातकोत्तर उपाधि नियत नियम में उल्लिखित प्रावधान के अनुसार धारित करना अनिवार्य होगा और इसके बाद ही आपके वर्ग एक का जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया था दोस्तों। अब वर्ग एक का नोटिफिकेशन हो या वर्ग दो का नोटिफिकेशन हो, दोनों में ही इस आदेश का हवाला दिया गया था, जिस पर मैं काफ़ी वीडियो लाया था। ये आप पेज नंबर पाँच पर देखें दोस्तों। मेरिट सूची तैयार करने तथा नियोजन की प्रक्रिया मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के आदेश क्रमांक यह दिया गया दिनांक 28 आठ 2018 एवं नियुक्ति के समय इस संबंध में प्रचलित नियम निर्देशों के अनुसार होगी। तो इसमें ये साफ यहाँ पर दर्शाया गया था और 28 आठ 2018 के आदेश का हवाला दिया गया था। ये जो नोटिफिकेशन वर्ग एक और दो का जारी हुआ था 28 आठ 2018 के आदेश के बाद जारी हुआ था, जिसमें सभी सब्जेक्ट पहले ही क्लियर कर दिए थे। तो जो सह विषय वाले हैं वो यहाँ पर क्लियर हो जाता है कि उन्हें जो है मान्य करने की लेख है। यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे कि कंडिका एक स्नातकोत्तर हेतु विषय स्पष्ट किया गया कि उन विषयों के अनुसार ही उच्च माध्यमिक शिक्षक पद हेतु स्नातकोत्तर की डिग्री मान्य की जाएगी। पीएबी द्वारा जारी रूल बुक में भी यह शासन के परिपत्र अनुसार स्नातकोत्तर विषय के मान्य करने का लेख लिखा है। तो उसमें जो विषय दिए गए हैं सिर्फ वही मान्य किए जाएंगे और जो छह विषय हैं वो मान्य नहीं किए जाएंगे इस नियम के अनुसार। हालांकि ये भी जो केस है वो अभी हाई कोर्ट में गया हुआ है। अब इसमें जो अगला पॉइंट दिया गया है अतिथि शिक्षक के कार्य के साथ साथ डिग्री अर्जित करने से संबंधित है दोस्तों। तो यहाँ पर भी मैं काफ़ी वीडियो लाया था कि हो सके तो अपना अतिथि शिक्षक के साथ रेगुलर डिग्री ना करें, और काफ़ी वीडियो डली हुई है क्योंकि मुझे इसी का डर था कि आगे चल के आप प्रॉब्लम में ना आ जाए। अब यहाँ पर देखें उनके विषय में क्या लिखा गया है, कुछ अतिथि शिक्षकों को इससे राहत जरूर मिलेगी। लोक शिक्षण संचालय के परिपत्र दिनांक तेईस छः दो हज़ार बीस की कंडिका एक चार एवं दो सात दो हज़ार बीस की कंडिका एक में उल्लिखित अतिथि शिक्षकों के संबंध में निर्देशों को विलोपित करते हुए विलोपित किया गया है यहाँ पर, यानी कि जो थे उनमें संशोधन किया गया है। अतिथि शिक्षक दस्तावेज के सत्यापन से संबंधित नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर आपको बेनिफिट दिया गया है गेस्ट टीचर को, लेकिन सभी को नहीं दिया गया है। यहाँ पर देखें पहला पॉइंट, यदि अतिथि शिक्षक जिसने स्थान पर अतिथि शिक्षक के रूप में अध्यापन कार्य किया है उसी मुख्यालय से नियमित छात्र के रूप में डिग्री प्राप्त की है तो उसकी अभ्यर्थी अतिथि शिक्षक हेतु मान्य की जाएगी। तो ऐसे जो अतिथि शिक्षक हैं वो मान्य किए जाएँगे। इस पर मैं कॉल रिकॉर्डिंग भी लाया था जिसमें ये बात सभी स्पष्ट हो गई थी दोस्तों। इसमें आगे देखें, जिन अतिथि शिक्षकों ने जिस स्थान पर अतिथि शिक्षक के रूप में अध्यापन का कार्य किया उसी मुख्यालय से भिन्न स्थान से नियमित छात्र के रूप में उपाधि प्राप्त की है तो उपाधि अर्जित करने की अवधि को गणना में नहीं लिया जाएगा। इस अवधि को छोड़कर शेष अवधि की न्यूनतम तीन शैक्षणिक सत्र एवं 200 दिवस शासकीय विद्यालयों में अध्यापन कार्य किया गया है तो अतिथि शिक्षकों के अतिथि शिक्षक के रूप में अभ्यर्थी मान्य की जाएगी। तो ये भी एक अपने आप में बेनिफिट अतिथि शिक्षक को मिल गया। तीसरा पॉइंट देखें, यदि अतिथि शिक्षक द्वारा अतिथि शिक्षक के अध्यापन के साथ साथ मुख्यालय से भिन्न स्थान से नियत उपाधि प्राप्त की है तो अतिथि शिक्षक के पास उन्हीं तीन शैक्षणिक सत्र में से 200 दिवस का अध्यापन कार्य का अनुभव है तो उसी अतिथि शिक्षक के अनुभव का लाभ प्रदान नहीं किया जाएगा। यानी कि यदि वो लाभ लेना चाह रहे हैं तो उन्हें वो लाभ नहीं दिया जाएगा। उसकी अभ्यर्थी गैर अतिथि शिक्षक अभ्यर्थी हेतु मान्य की जाएगी। यानी उसे अपना जो गेस्ट टीचर का एक्सपीरियंस है वो छोड़ना पड़ेगा और नॉन गेस्ट टीचर की जो पोस्टें हैं वहाँ पर उनकी जो है नंबरों के आधार पर वो मेरिट में आ सकते हैं, लेकिन उन्हें अतिथि शिक्षक का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर अतिथि शिक्षकों को बेनिफिट दिया गया है, लेकिन भविष्य में भी दोस्तों यदि आप अतिथि शिक्षक हैं तो कोई भी रेगुलर डिग्री ना करें, कहीं हो सके तो उसी पास से ही करें, कहीं दूर से ना करें, क्योंकि यदि आप दूर से करते हैं तो इसमें देखें कि अतिथि शिक्षकों को लाभ नहीं मिला है, जो कि कहीं दूर से जिन्होंने अतिथि शिक्षक रहते हुए उपाधि धारित की है। पांचवा पॉइंट देखें, अतिथि शिक्षक से संबंधित तीन शैक्षणिक सत्र तथा 200 कार्य दिवसों का अनुभव प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं करना। तो ये तो देखो यहाँ पे लिखा है, ऐसे अतिथि शिक्षक जिनके द्वारा तीन शैक्षणिक सत्र तथा 200 कार्य दिवसों का अनुभव प्रमाण पत्र सत्यापन के समय प्रस्तुत नहीं किया गया है तो उसकी अभ्यर्थी अतिथि शिक्षक हेतु मान्य नहीं की जाकर गैर अतिथि शिक्षक श्रेणी में अभ्यर्थी मान की जाएगी। तो यहाँ पर वो लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि ये नियम तो पहले ही क्लियर था कि तीन शैक्षणिक सत्र और 200 दिन आपके पास होने चाहिए, तभी आपको अतिथि शिक्षक के 25 परसेंट का लाभ मिलेगा। अब यहाँ पर बात आ जाती है वर्ग एक का जब विज्ञापन जारी हुआ था उस तक आपकी शैक्षणिक योग्यता कंप्लीट होनी चाहिए, जो कि मैं आपको काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ। भर्ती हेतु जारी विज्ञापन तिथि 29 बारह 2019 के पश्चात अर्जित शैक्षणिक व्यावसायिक योग्यता अर्जित करने से, अब यहाँ पर आप यदि इस पॉइंट को देखेंगे तो इस पॉइंट के चलते बहुत से लोग जो हों वो बाहर होंगे ही होंगे। यहाँ पर देखें, उच्च माध्यमिक शिक्षक एवं माध्यमिक शिक्षक पद पर भर्ती हेतु जारी विज्ञापन दिनांक उनतीस बारह 2019 के अनुसार अभ्यर्थी को दिनांक 29 बारह 2019 अथवा इसके पूर्व वांछित शैक्षणिक एवं व्यावसायिक योग्यता प्राप्त करना अनिवार्य है। तो यहाँ पर आपने अनिवार्य है तो यहाँ तक आपने शैक्षणिक योग्यता पूरी कर ली, आप बिल्कुल चयन सूची में आएंगे, लेकिन इसके बाद की है तो आप चयन सूची में नहीं आ पाएंगे। अब ईडब्ल्यूएस का इसमें आगे आया है।
एक कंफ्यूजन और था कि जो अपलोड किया है वही ई डब्ल्यू एस ले जाएं या फिर जो नया ई डब्ल्यू एस वो बनवाना पड़ेगा, क्योंकि नया बनवाने के लिए अभी समय नहीं है। तो यहाँ पर देखें उसको भी क्लियर कर दिया गया है। अभ्यर्थी द्वारा दस्तावेज अपलोड के समय प्रस्तुत ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र को मान्य किया जाएगा, चाहे उसकी वैधता की समय सीमा समाप्त हो चुकी है। यदि वैधता की समय सीमा भी समाप्त हो चुकी है तब भी वो मान्य किया जाएगा जो आपने अपलोड किया है। आठवां पॉइंट देखें दोस्तों, पोर्टल पर अभिलेख अपलोड नहीं होने के कारण, यदि आपने दस्तावेज ही अपलोड नहीं किए तो क्या कारण है, उसमें क्या बताया गया है। ऐसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा किन्हीं कारणवश दस्तावेज पोर्टल पर अपलोड नहीं किए गए थे, उन अभ्यर्थियों को विज्ञप्ति जारी कर दस्तावेज अपलोड करने हेतु अवसर दिया गया था। इसके बावजूद भी किसी अभ्यर्थी द्वारा दस्तावेज पोर्टल पर अपलोड नहीं किए गए और उसके पास वैध दस्तावेज उपलब्ध हैं, यानी कि वैध दस्तावेज उपलब्ध हैं लेकिन पोर्टल पर अपलोड नहीं हुए, तो उस दस्तावेज को सत्यापन अधिकारी द्वारा मान्य कर अभ्यर्थी मान्य किया जाकर दस्तावेज अपलोड करने हेतु प्रस्ताव संचालय को प्रेषित करेगा। तो यदि आपने दस्तावेज अपलोड नहीं कर पाए हैं तो भी कोई चिंता की बात नहीं है, आपके पास वैलिड डॉक्यूमेंट हैं तो आप वेरिफिकेशन में बता सकते हैं और उसके बाद वो लोक शिक्षण संचालय जो है उस पर अनुशंसा की जाएगी और उस तरफ प्रसारित किया जाएगा और उस पर डिसीजन ये होगा कि आपको बिल्कुल ज्वाइनिंग का हक हो जाएगा दोस्तों। तो ये पॉइंट भी बहुत अच्छा यहाँ पर आ गया है उन लोगों के लिए जिन्होंने दस्तावेज अपलोड नहीं किए थे किसी कारण से, लेकिन उनके पास दस्तावेज जो है वो वैलिड हैं। नवा पॉइंट देखें, शासकीय सेवा में कार्यरत अभ्यर्थी द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के कारण, तो जो कहते हैं कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो होता है ना वो आपको लगाना होगा, है ना। यहाँ पर देखें, स्कूल शिक्षा विभाग के कर्मचारियों द्वारा यदि अनापत्तिक प्रमाण पत्र हेतु आवेदन प्रस्तुत किया गया तो वह मान्य किया जाएगा। अन्य विभागों द्वारा कर्मचारियों को प्रमाण पत्र अथवा त्याग पत्र ज्वाइनिंग तिथि के पूर्व प्रस्तुत करना होगा तथा त्याग पत्र की स्थिति में पूर्व सेवाओं का लाभ प्राप्त नहीं हो सकेगा। तो ये उनके लिए है जो कि पहले से गवर्नमेंट जॉब में थे, उन्हें यहाँ पर एनओसी देनी होगी। दसवें पॉइंट में यहाँ पर आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र के बारे में बताया गया है। पहला पॉइंट देखें, मध्य प्रदेश सक्षम अधिकारी द्वारा जाली जारी मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किए जाने के अथवा अन्य राज्य के आरक्षित श्रेणी के प्रमाण पत्र प्रस्तुत किए जाने पर आवेदक के अभ्यर्थी आरक्षित अभ्यर्थी हेतु मान्य नहीं होगी, ऐसी अभ्यर्थी को आरक्षित श्रेणी में मान्य नहीं होगी। तो जो मध्य प्रदेश के सक्षम अधिकारी ही द्वारा जारी मूल प्रमाण पत्र ही आपको देने होंगे। इसके दो पॉइंट देखें, अन्य राज्यों के अभ्यर्थी मध्य प्रदेश किसी प्रकार का आरक्षण का लाभ नहीं के लिए पात्र नहीं होंगे तो वो आपको नहीं मिलेगा। दिव्यांग प्रमाण पत्र जिला मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी किया गया मान्य होगा। ये वो नियम है दोस्तों जो मैं बार बार रिपीट आपके सामने पहले ही कर चुका हूँ।
अब यहाँ पर ग्यारहवां पॉइंट देखें, शैक्षणिक एवं व्यावसायिक योग्यता मान्यता प्राप्त संस्था से अर्जित नहीं करना। यूजीसी की मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय, तो यूजीसी यदि रिकग्नाइज्ड है आपकी यूनिवर्सिटी तभी वो मान्य कहलाएगा। स्नातकोत्तर अथवा स्नातक उपाधि एनसीटीई की मान्यता प्राप्त संस्थाओं से प्राप्त प्रशिक्षण योग्यता बीएड डीएड की अंकसूची मान्य होगी। तो वो आपको सीधी सी बात है यूजीसी से ही रिकमेंडेड आपकी यूनिवर्सिटी होना चाहिए, तभी वो मान्य करेंगे। आयु संबंधी दस्तावेज प्रस्तुत नहीं करने के कारण, अब यहाँ पर देखें मध्य प्रदेश के बाहर के अन्य राज्य के शिक्षा मंडल कक्षा दसवीं एवं बारहवीं में ऐसी अंकसूची धारण करता है जिसमें उसकी जन्मतिथि अंकित नहीं की, तो ऐसी स्थिति में संबंधित राज्य में जन्म तिथि मान्य किए जाने के संबंध में उस राज्य में जन्म तिथि मान्य किए जाने के संबंध में जिन दस्तावेजों को मान्य किया जाता है उसी में प्रमाण पत्र, आयु संबंधी प्रमाण पत्र, वैध प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने की ही दस्तावेज मान्य किया जाएगा। तो ये बाहरी राज्यों के लिए है। मध्य प्रदेश में टेंथ क्लास में अधिकांशतः आपकी डेट ऑफ बर्थ होती है, तो उसी से ही आपकी वो कंफर्म हो जाती है। तो ये पूरा लेटर है दोस्तों टू बी रिजेक्ट एवं टू बी होल्ड कि कौन से लोग हैं वो रिजेक्ट में जाएंगे और जो होल्ड पे हैं वो चयन सूची में आएंगे। इसमें सब कुछ क्लियर हो गया है। तो दोस्तों आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हालांकि मैं आपको हर एक पॉइंट पर काफ़ी वीडियो ला चुका हूं, यदि आपने नहीं देखे हैं तो इन वीडियो को भी देख सकते हैं। इसमें जो भी पॉइंट थे वो पहले ही मैं आपके पास कई बार ला चुका हूँ और आप कमेंट करके बताएं कि मैं कहाँ तक सफल हुआ आपको इस डॉक्यूमेंट्स के बारे में समझाने में। तो ये वीडियो ऐसा ही था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद।